किसी भी लोकसभा क्षेत्र में Rahul Gandhi की न्याय यात्रा के पहुंचने पर या यात्रा पूरी होने के बाद या फिर यात्रा के पहुंचने से पहले Congress के नेता पार्टी छोड़कर दूसरे दलों में शामिल हो जाते हैं। मिलिंद देवड़ा, बाबा सिद्दीकी, अशोक चौहान से लेकर गीता कोड़ा तक एक लंबी लिस्ट है। अब इस लिस्ट में पूर्व केंद्रीय मंत्री Naran Rathwa भी शामिल हो गए हैं, जिन्होंने Congress की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। अब वे BJP में शामिल होंगे। गुजरात में अरविंद केजरीवाल के साथ गठबंधन का ये पहला साइड इफेक्ट सामने आया। अहमद पटेल के बेटे Faisal Patel और बेटी Mumtaz Patel भी इसी लाइन में हैं। Naran Rathwa के साथ उनके बेटे संग्राम राठवा भी BJP में जाने की तैयारी कर चुके हैं। कुछ ही समय में Congress की Bharat Jodo Nayay Yatra गुजरात पहुंचने वाली है। उससे पहले ये Congress के लिए एक बड़ा झटका माना जा रहा है। Rahul Gandhi की Bharat Jodo Nayay Yatra का टारगेट गुजरात में आदिवासी समुदाय है। Naran Rathwa भी आदिवासी समुदाय से ताल्लुक रखते हैं। ऐसे में गुजरात में इसे भाजपा के बड़े गेम प्लान के तौर पर देखा जा रहा है। बता दें कि Naran Rathwa Congress के पुराने नेता हैं। वहां पांच बार Congress के टिकट पर लोकसभा का चुनाव लड़ चुके हैं। उन्नीस सौ अट्ठानवे से लगातार पांच बार चुनाव जीतकर लोकसभा पहुंचे। इसके अलावा साल 2004 से 2009 तक रेल राज्य मंत्री रहे। हालांकि साल 2009 में उन्हें भाजपा प्रत्याशी से हार का सामना करना पड़ा। गुजरात में अभी Congress को और भी झटके लग सकते हैं। सूत्रों का कहना है कि अहमद पटेल के बेटे और बेटी दोनों Congress नेतृत्व से नाराज हैं। दरअसल दिल्ली के बदले आम आदमी पार्टी ने अन्य राज्यों में Congress के साथ सीट बंटवारे पर सहमति बनाई है। गुजरात की भरूच सीट आम आदमी पार्टी को दे दी गई, जहां से उसने चैतर वसावा को अपना उम्मीदवार बनाया है। अहमद पटेल के बेटी Mumtaz Patel या फिर उनके भाई फैसल यहां से टिकट के उम्मीदवार थे। ऐसे में चर्चा है कि अहमद पटेल भी Congress से नाराज हैं। जानकारों का कहना है कि Naran Rathwa के भाजपा में शामिल होने से पार्टी में आदिवासी बेल्ट को फायदा मिलने की उम्मीद है। संभावना है कि भाजपा में शामिल होने के बाद पार्टी Naran Rathwa को या उनके बेटे को लोकसभा का टिकट दे सकती है। Bureau report, news of India.